हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी पेंशनर्स के लिए जो जिनका अभी स्पर्श में माइग्रेशन हुआ है, उनके लिए आज की वीडियो है। और जिन जिन लोगों का जो है हर महीने पेंशनर्स का जो है स्पर्श में माइग्रेशन हो रहा है, तो दोस्तों जिनका पहली बार स्पर्श में माइग्रेशन हुआ है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो आपकी सब्सिक्वेंट पेंशन आएगी वो स्पर्श के थ्रू ही आएगी। अगर आपके पास मैसेज आया हुआ है कि अगर आपका जो पेंशन है वो बैंक से स्पर्श में ट्रांसफ़र हो गया है, तो दोस्तों ये जानना बहुत ज़रूरी है कि फ़र्स्ट टाइम तो आपका जो है डायरेक्टली आपका जो पेंशन है वो बैंक से स्पर्श में ट्रांसफ़र हो जाता है। उसके बाद से दोस्तों जो आपका काम शुरू होता है, और ये ज़रूरी है अगर आपको <clears throat> अगस्त में आपकी पेंशन आई है तो अगर आपको आने वाले महीने में भी पेंशन प्रॉपर आती रहे तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप जो है ऑनलाइन स्पर्श के लॉगिन करें। उसके लिए भी दोस्तों जब एक बार आपके पास मैसेज आता है कि your pension have been transfer from bank to Sparsh, उसके बाद से फिर एक और मैसेज भी आता है जो कि आपके फ़ोन पे ही आता है, जिसमें कि आपका यूज़र नेम और पासवर्ड दोनों के दोनों होते हैं। यूज़र नेम और पासवर्ड आप स्पर्श की वेबसाइट पे जाते हैं और उसके बाद से आपने यूज़र नेम और पासवर्ड से लॉगिन करना है। पहली बार जब आप लॉगिन करते हैं तो क्योंकि वो पासवर्ड जो है पहले से बना हुआ होता है, तो ये ज़रूरी है कि आप पहले उस पासवर्ड को चेंज करें। पासवर्ड को चेंज करने के बाद से जो है अब आपका अकाउंट सिक्योर हो जाता है। उसके बाद से जो ज़रूरी चीज़ें हैं जो कि आपको करनी है वो है जो जो चीज़ें, क्योंकि ये माइग्रेट हुआ है तो आपको जो है माइग्रेशन के बाद से आपको देखना है कि जो आपकी डिटेल है वो ठीक है कि नहीं है। <clears throat> जैसे आपका, आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, आपका नेम, आपका डेट ऑफ बर्थ, जो भी आपसे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो आपने चेक करनी है। अगर तो ठीक है फिर आपने कुछ नहीं करना। अगर कहीं पे भी गलत है तो स्पर्श ने जो है ऑलरेडी ऑनलाइन सिस्टम दे रखा है जहाँ से आप डायरेक्टली इसको जो है अपडेट कर सकते हैं। फिर आपका जो है फैमिली के बारे में जो डिटेल्स है वो भी चेक करने के लिए होगा आपको। तो जो पहला स्टेप ये है, जब आप लॉगिन करते हैं और अपना पासवर्ड चेंज करते हैं, उसके बाद से आपने सिर्फ और सिर्फ जो है अपनी जो जो डिटेल्स, क्योंकि ये माइग्रेट हुई है, बल्क माइग्रेशन होता है, कहीं कुछ गलत है तो आप उसको सेट कर सकते हैं। उसके बाद से आपने सर्विस डिटेल, जिसमें आपका ppo नंबर होगा, आपका स्पर्श ppo नंबर होगा, तमाम सारी डिटेल्स होंगी जिसको कि आपने चेक करनी है। दोस्तों ये सीरीज़ वाइज जो है आपको एक एक करके चेक करनी है, जिससे कि जो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि जो फर्स्ट टाइम है उस टाइम पे आपको जब पेंशन आ जाती है, बाकी पेंशन आने के लिए जो है अब आपके पास पूरा का पूरा कंट्रोल है। अब आप उसके एडमिन हो, क्योंकि ये आपका अकाउंट है, आप अपने अकाउंट को ज़्यादा अच्छी तरह जानते हैं। आपका आधार नंबर, आपका फ़ोन नंबर, जो कुछ भी है वो आप अपने आप कर सकते हैं। जो ये छोटे छोटे काम करने के लिए बैंक के पास जाना पड़ता था, बैंक में एप्लीकेशन देनी पड़ती थी, आज की डेट में आपका अपना अकाउंट है, आप उसको वेरीफाई घर बैठे कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप अपना इवन लाइफ सर्टिफिकेट भी आपको जमा कराना है तो वो भी अब आपको लाइन लगने की ज़रूरत नहीं। घर बैठे आराम से जब भी आपको टाइम मिलता है आप अपना बायोमेट्रिक डिवाइस डालेंगे, वहाँ पे जाके अपना जो उसमें ऑलरेडी जो है लाइफ सर्टिफिकेट का एक ऑप्शन दे रखा है, उससे आप जो है अपना जो है लाइफ सर्टिफिकेट भी जमा करा सकते हैं। तो दोस्तों आने वाले टाइम में जो भी आपका पेंशन में चेंजेस होगा, पेंशन कम आई, ज़्यादा आई, डीए कितना बढ़ा, वो सब के सब अब आप घर बैठे सिर्फ और सिर्फ आपने Sparsh में लॉगिन करना है और उसके बाद से आप इसकी पूरी की पूरी जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट जो कि Sparsh पेंशन से रिलेटेड है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.